अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ये हमारे साथ यानी लिमिट के लिए कुछ क्वेश्चन है, कुछ हमने सॉल्व किए थे सिक्स तक। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करेंगे लिमिट के ज़रिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सोल्यूशन लिखते हैं। अब ये क्वेश्चन हम अगेन लिखते हैं, limit x approach to two x plus three divide by x plus six. अब हम यहाँ x की वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं क्योंकि लिमिट में हमें x अप्रोच टू टू यानी x हमारे साथ टू की बराबर है, तो हम x की जगह पे टू पुट करते हैं। तो यहाँ पे हमने टू पुट किया और थ्री अपनी जगह पे आ गया। इसी तरह x की जगह पे टू प्लस सिक्स हो गया। अब टू और थ्री एड करें तो फाइव आता है और टू और सिक्स को ऐड करें तो एट आता है। तो ये हमारे साथ यानी सोल्यूशन सेट फाइंड हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। तो तो फर्स्ट हम ये क्वेश्चन अगेन लिखते हैं, limit x approach to five four अपनी जगह पे x माइनस सेवन। अब यहाँ पे x की वैल्यू फाइव गिवन है यानी x अप्रोच टू फाइव है, तो हम x की जगह पे फाइव पुट करेंगे। तो फोर अपनी जगह पे आ गया और x की जगह पे हम यानी फाइव लिखते हैं, माइनस सेवन अपनी जगह पे। अब फोर अपनी जगह पे आ गया और सेवन से फाइव माइनस करें तो माइनस टू आता है। तो ये हमारे साथ तो यानी इसमें हम कटिंग भी कर सकते हैं, तो ये हमारे साथ माइनस टू आ गया। अब हम क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं। तो वही सेम रूल है, यहाँ पे क्वेश्चन अगेन लिखते हैं, x approach to minus five y square divide by five minus y. अब हम x की जगह पे यानी माइनस फाइव पुट करेंगे। ये हमारे साथ x नहीं है y है, तो हम y की जगह पे माइनस फाइव पुट करेंगे। तो माइनस फाइव होल स्क्वायर हो गया, फाइव माइनस वाई की जगह पे हम माइनस फाइव पुट करते हैं। अब five multiply five twenty five हो गया, यानी ये माइनस ई वन की वजह से ख़त्म हो गया। डिवाइड बाई फाइव अपनी जगह पे आ गया, माइनस और माइनस प्लस फाइव हो गया, तो ट्वेंटी फाइव अपनी जगह पे आ गया, फाइव और फाइव एट करें तो टेन आता है। अब इसको हम मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं तो टू मल्टीप्लाई फाइव हो गया और फाइव मल्टीप्लाई फाइव हो गया, तो फाइव और फाइव कैंसिल हो गया, तो ये हमारे साथ यानी फाइव बाई टू की बराबर हो गया। तो ये हमारे साथ क्वेश्चन नाइन की सोल्यूशन सेट फाइंड हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। तो फर्स्ट हम यहाँ पे सोल्यूशन लिखेंगे। सोल्यूशन में ये क्वेश्चन हम अगेन लिखते हैं, यानी limit y approach to two, और इसी तरह y plus two y square plus five y plus six हो गया। अब हम y की जगह पे टू पुट करते हैं तो टू प्लस टू हो गया, यानी y की जगह पे हमने ये टू पुट किया और इसी तरह टू होल स्क्वायर हो गया प्लस फाइव टू हो गया प्लस सिक्स हो गया। अब टू और टू को ऐड करें तो फोर आता है और ये टू यानी टू टाइम मल्टीप्लाई करें तो four plus five multiply two ten हो गया प्लस सिक्स, फोर अपनी जगह पे आ गया। अब टेन और फोर फोर्टीन हो गया और सिक्स को इसके साथ ऐड करें तो ट्वेंटी हो गया। अब इसको हम मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं, यानी four multiply one, four multiply five, तो ये फोर और फोर कैंसिल हो गया तो सोल्यूशन सेट में हमारे साथ वन बाई फाइव आता है। तो ये हमारे साथ सोल्यूशन सेट था जो हमने यहाँ पे फाइंड किया। अब हम क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ चलते हैं तो हम यहाँ पे सोल्यूशन लिखते हैं और ये क्वेश्चन हम अगेन यहाँ पे लिखते हैं, x approach to minus one three into two x minus one whole square. अब हम यहाँ पे x की जगह पे माइनस वन पुट करेंगे तो थ्री अपनी जगह पे आ गया, two minus one minus one whole square. अब थ्री अपनी जगह पे लिखते हैं, टू मल्टीप्लाई माइनस वन तो माइनस टू हो गया, माइनस वन अपनी जगह पे आ गया। अब माइनस टू और माइनस वन माइनस थ्री हो गया, माइनस थ्री होल स्क्वायर हो गया। अब यानी ये थ्री हम टू टाइम मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन आता है, यानी ये माइनस ई वन की वजह से ख़त्म हो गया। अब थ्री मल्टीप्लाई नाइन ये हमारे साथ ट्वेंटी सेवन की बराबर है, तो ये हमारे साथ यानी क्वेश्चन नंबर इलेवन की सोल्यूशन सेट फाइंड हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ चलते हैं तो हम अगेन सोल्यूशन लिखेंगे यहाँ पे और ये क्वेश्चन अगेन लिखते हैं, x approach to minus four x plus three into nineteen eighty four. अब यहाँ पे x की जगह पे हम माइनस फोर पुट करते हैं, नाइनटीन एटी फोर अपनी जगह पे आ गया। अब फोर से थ्री माइनस करें तो माइनस वन आता है, नाइनटीन एटी फोर अगेन अपनी जगह पे आ गया। अब हम यानी यहाँ पे हमारे साथ माइनस वन है तो हम तो हम माइनस यानी इस पावर की वजह से ख़त्म करते हैं, क्योंकि ये पावर हमारे साथ ई वन है, यानी लास्ट डिजिट हमारे साथ ई वन है, तो ई वन की वजह से ये माइनस ख़त्म होता है और वन के ऊपर जितने भी पावर आ जाए तो वो वन की बराबर होगा। तो ये हमारे साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की सोल्यूशन सेट फाइंड हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं तो अगेन हम यहाँ पे सोल्यूशन लिखते हैं, Limit y approach to minus three into five minus y four divide by three. अब हम y की जगह पे माइनस थ्री पुट करते हैं, five minus minus three whole power four by three. अब फाइव अपनी जगह पे आ गया, माइनस और माइनस प्लस थ्री हो गया, फोर बाई थ्री। अब फाइव और थ्री एट हो गया, पावर हमारे साथ फोर बाई थ्री हो गया। अब हम एट को मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं, यानी टू पावर थ्री हम लिख सकते हैं, यानी two multiply two multiply two, यानी इससे एट आता है, तो हमने यहाँ पे इसलिए टू पावर थ्री लिखा। तो फोर बाई थ्री अपनी जगह पे आ गया। अब थ्री और थ्री कैंसिल करें तो टू पावर फोर हमारे साथ आता है, और टू पावर फोर हमारे साथ यानी सिक्सटीन की बराबर है। तो ये हमारे साथ यानी इसकी सोल्यूशन सेट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ चलते हैं। तो हम यहाँ पे सोल्यूशन लिखते हैं, limit z approach to zero two z minus eight power one by three. अब हम यहाँ पे z की जगह पे ज़ीरो पुट करेंगे, तो टू जेड की जगह पे हमने ज़ीरो पुट किया, minus eight power one by three आ गया। अब टू मल्टीप्लाई ज़ीरो यानी ज़ीरो हो गया, minus eight one by three. अब ये माइनस एट हम अपनी जगह पे लिखते हैं, पावर वन बाई थ्री हो गया। अब हम इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं, यानी हम इसको इस तरह लिख सकते हैं two power three one by three. अब ये थ्री और थ्री कैंसिल करें तो इससे आता है माइनस टू। तो ये हमारे साथ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की सोल्यूशन सेट था जो हमने यहाँ पे फाइंड किया। Thank you for watching.